हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, आप सभी का स्वागत है Mobile Pathshala के यूट्यूब चैनल पे। देखो मेरे दोस्तों, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आज जो भी सवाल है सबसे पहले तो वो बाई बाइलिंगुअल है, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। तो जो बच्चे हिंदी में कंफर्ट हैं वो हिंदी वाले करें, जो अंग्रेजी में कंफर्टेबल हैं वो अंग्रेजी करें। ये बताना शुरू में क्यों जरूरी था, क्योंकि आ, क्लास शुरू होने से पहले बहुत सारे बच्चे सोचेंगे कि अंग्रेजी में क्लास होती है, हिंदी में क्लास होती है, तो बाइलिंगुअल है, दोनों में ही क्लासें होंगी। और हम, मैं कह रहा हूँ ना कि मैं सुधार करा रहा हूँ, धीरे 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 सुधार करा रहा हूँ, तो हंड्रेड परसेंट मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि धीरे धीरे हर सेशन बाइलिंगुअल ही होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही सवाल मिलेंगे। ठीक है, चलो मेरे दोस्त, विश्वास वह शक्ति है जिससे उजड़ी हुई दुनिया में प्रकाश लाया जा सकता है। विश्वास के बल पे ही, जैसे ये जो पंछी है ना, ये पंछी है, देखो पंछी, इसे क्या पता, इसे कुछ पता है, इसे कुछ पता है कि मुझे खाने को दाना कहाँ मिलेगा, इसे कुछ पता है, इसका डेस्टिनेशन क्या है, पता है नहीं। लेकिन इसको इतना विश्वास है कि दाना जरूर मिलेगा, खाने को कहीं ना कहीं तो मिलेगा ही मिलेगा, इतना विश्वास है। और विश्वास के जब बल पे कोई भी काम किया जाता है तो मेरे दोस्त वो हंड्रेड नहीं, वो दो सौ परसेंट बिल्कुल ट्रू होता है, बिल्कुल सत्य होता है, और सक्सेस मतलब बिल्कुल मिलती है। समझ रहे मेरी बात? तो किसी और पे नहीं, अपने ऊपर विश्वास रखो और पंख उठाओ और उड़ना शुरू करो। समझे कि नहीं? अब इस चक्कर में तुम और कोई चीज मत भूल जाना, ठीक है भाई, उड़ने के चक्कर में। चलो हाँ, ये वाला सवाल है, इस वाले सवाल को फटाफट से एक बार देखो जरा भाई, सभी लोग फटाफट से इस वाले सवाल को देखो, इस वाले सवाल को फटाफट से देखिए। आज का पहला सवाल है ये, very first question of the day. तो इसमें ये कह रहा है कि एक a tea seller used to make 50% profit by selling tea at 9 rupee per cup, यानी कि जब वो 9 रुपी पर कप, ठीक है, चाय बेचता है तो 50% का लाभ कमाता है। भाई सीधी सीधी बात है, अगर 50% का लाभ कमा रहा है तो आप खुद मुझे बताओ कि उसका कॉस्ट प्राइस और कॉस्ट प्राइस कितना होगा और प्रॉफिट कितना होगा। भाई अगर 50% का प्रॉफिट कमा रहा है तो सीधी सीधी बात है 6 उसका सीपी होगा और 3 उसका प्रॉफिट होगा, ये उसका सीपी होगा, है ना, और इसका होगा प्रॉफिट।
देखो क्या ये 50% है इसका? 50% का मतलब आधा, 100% है। आगे आपसे कह रहा है कि जब सामग्री की कीमत 25% की वृद्धि हो जाती है, भाई सामग्री की कीमत 25% बढ़ेगी तो सीधी सीधी बात है उसका कॉस्ट प्राइस भी तो उतना ही बढ़ेगा। क्यों भाई? अरे सामग्री का मतलब कॉस्ट प्राइस, समझ रहे हो? तो अगर मेरे दोस्त मैं इसको 25% बढ़ा दूं तो 25% का फ्रैक्शन होता है 1/4। अगर मैं इसका 1/4 निकालूं या फिर 25% निकालूं, ठीक है, तो आप जानते हो निकलेगा 25 छक्का 150, यानी कि 1.5, यही निकलेगा ना, 25 छक्का 150 1.5। तो 6 में से अगर मैं इतना बढ़ा दूंगा तो ये हो जाएगा 7.5, यानी सीपी पहले इतना था बट 25% की वृद्धि के साथ सीपी अब कितना हो गया, 7.5। अब आगे देखो क्या कह रहा है, तो उसने 10 रुपए प्रति कप मूल्य पर चाय बेचना शुरू किया। He started selling tea at 10 rupee per cup. ये तो उसका सीपी था, लेकिन मेरे दोस्त उसका जो एसपी निकला ना, एसपी ये अब 10 रुपए पे निकला, है ना। तो सीपी इतना है, एसपी इतना है, आप खुद बताओ कितना प्रॉफिट कमा रहा है। सर जी 2.5 प्रॉफिट कमा रहा है, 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 लेकिन किस पे? सीपी पे, यानी कि 7.5, इसी पे तो कमा रहा है प्रॉफिट बड़ा सौ। तो भैया 25 तिया 75, यानी 1/3, 1/3 को आप सॉल्व करोगे तो आएगा 33 सही 1/3%। बोलो भाई, ये रहा आपके सवाल का जवाब। ठीक है भाई, तो 33 सही 1/3% ये आपका सी वाला आंसर हो जाता है, सी वाला। ठीक है, अच्छा सवाल था, प्यारा था। और याद रखना ये सारे के सारे एग्जाम के सवाल हैं, 2022 में किसी ना किसी पेपर में आए थे। जहां तक मुझे लगता है ये सीजीएल में आया था, हालांकि मैंने इसको कराया भी होगा शायद। ये अगला सवाल है, इस पे जरा करो। कह रहा एक वस्तु की कीमत, मेरे दोस्त ये मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है और इजी सवाल भी है, इजी भी है, इजी क्वेश्चन भी है और मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है। ठीक है, अब इजी इसलिए है क्योंकि जिन बच्चों ने हमारे, तो हमने एक मैराथन क्लास लिया था प्रॉफिट एंड लॉस का, अगर वो देख के आ रहे होंगे तो ये बहुत ईजी है, वो नहीं देख के आ रहे होंगे तो उनके लिए प्रॉब्लम है। कह रहा है कि 20% कम हो जाती है कीमत, तो 100 से जो कीमत होती है वो 80 हो जाती है। और मैंने आपको बताया कि अगर प्राइस ऐसे चल रहा है तो कंजम्पशन ऐसे चलेगा, कंजम्पशन यहां से यहां जाएगा, कंजम्पशन 80 से 100 जा रहा है, इसका मतलब कंजम्पशन बताओ, 20 की कमी हो रही है किस पे, 80 पे, यानी कि 1/4। यानी अगर रियल कंजम्पशन मेरी 4 हो तो एक की वृद्धि के साथ, सॉरी कंजम्पशन वृद्धि हो रही, कमी नहीं हो रही, सो सॉरी, कंजम्पशन क्या हो रही, वृद्धि, भाई इसमें कमी हो रही तो कंजम्पशन में वृद्धि होगी। अगर रियल कंजम्पशन मेरा पहले का कंजम्पशन, पहले की खपत मेरी 4 है <coughs> तो अब एक की वृद्धि के साथ अब खपत 5 हो जाएगी। हाँ है ना, क्लियर? यानी एक की वृद्धि के साथ खपत में एक की वृद्धि। अब जरा देखो सवाल में कि कितने केजी की वृद्धि हो रही है, तो कह रहा है कि 2 केजी की वृद्धि, यहां कह रहा है 1 यूनिट की वृद्धि और यहां कह रहा है कि 2 केजी की वृद्धि। तो 1 यूनिट बराबर क्या हो जाएगा, 2 केजी। तो 4 यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, 4 दूना 8 केजी। यानी पहले मैं 8 किलो खरीद के ला रहा था, आपके पिताजी ने 360 रुपए दिए, आप 8 केजी कोई भी चीज खरीद के ले जा रहे थे, तो मैं पूछूं 1 केजी की वैल्यू बताओ, <coughs> तो 360 बटा 8, 8 से काटेंगे, 8 चौका बत्तीस, आठ पंजे चालीस, तो भाई साहब 45 रुपए ये पहले की कीमत आ गई। और अगर पूछता कि जब मूल्य में कमी हुई तब कीमत कितनी होगी, तो मेरे दोस्त फिर मैं 10 केजी खरीद के ले जाऊंगा और 36 रुपए मेरी कीमत होगी तब। तो फिलहाल आपसे पूछा है पुरानी कीमत, क्या पूछा भाई, फाइंड द ओरिजिनल प्राइस, यानी कि पुरानी कीमत पूछा है, समझ रहे हो, तो ये वाला आंसर होगा। और अगर ये पूछता कि बाद वाली कीमत क्या है, तो बाद वाली मेरे दोस्त पहले मैं 8 खरीद रहा था, अब मैं 2 ज्यादा खरीद रहा हूं, तो अब मैं 10 खरीद रहा हूं, किस पे भाई, 360 रुपए पे ही। तो अब मेरी कीमत कितनी हो जाती है सर जी, अब मेरी कीमत हो जाती है 36 रुपए पर केजी, 36 रुपए पर केजी। तो बाद वाली कीमत ये होगी और पहले वाली कीमत क्या होगी, 45 रुपीज। मेरे बच्चे ये सवाल जरा देखो, इस सवाल को आप कर सकते हो, ठीक है। हालांकि इस सवाल को दो टाइप से किया जा सकता है, ठीक। कह रहा है कि line AC is a tangent of circle, circle at point P, at point B on it. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बनाना है सर्कल और ऐसे एक लाइन खींचनी है। सर जी लाइन मैंने खींच दिया, ये ए लाइन है और ये सी लाइन है। कह रहा है अभी बी पे ये टेंजेंट है, अच्छा जी बी पे अगर ये टेंजेंट है तो आपसे कह रहा है पी क्यू is chord. भाई पी क्यू एक कॉर्ड है, ये पी क्यू कॉर्ड है, कॉर्ड मतलब होता है जीवा, पी क्यू क्या है, कॉर्ड है। आगे आपसे कह रहा है कि BP is equal to B Q, तो BP is equal to B Q, मेरे दोस्त BP is equal to B Q के, यानी ये बराबर इसके, सर जी ये बराबर इसके, तो ये थीटा, तो ये भी थीटा। अच्छा ये दोनों पैरेलल हैं मेरे दोस्त, याद रखना ये दोनों ही पैरेलल हैं। अगर ये दोनों ही पैरेलल हैं, अगर ये दोनों ही पैरेलल हैं, अगर ये दोनों ही पैरेलल हैं, तो एक चीज याद रखना, जितना ये होगा उतना ही ये होगा, यानी ये थीटा तो सर जी ये भी थीटा, और ये थीटा तो सर जी ये भी थीटा, हाँ है ना, दोनों थीटा थीटा होगा। अब आपसे पूछा क्या है, कह रहा है कि ए बी पी, भाई ए बी पी यानी ये थीटा है ना, इसकी वैल्यू दिया 64 डिग्री, 64 डिग्री, 64 डिग्री। हालांकि शाम वाली क्लास में ये चीजें मैंने बताया है, ठीक है, शाम वाली क्लास में। तो भाई साहब ये चौसठ होगा तो ये भी चौसठ होगा, एटी सिक्सटी फोर। तो आपसे पूछ रहा है किसकी वैल्यू, कह रहा है कि measure the value of angle PBQ। तो पीबीक्यू यानी ये वाले एंगल की वैल्यू चाहिए। तो भाई ये स्ट्रेट लाइन है तो सभी कोणों का मतलब I mean एक तरफ 180 डिग्री का एंगल बनेगा, ये चौसठ चौसठ कितना हो जाएगा 128, तो 180 में से क्या घटा दो भाई, 128 घटा दो तो बचेगा 52 डिग्री, ये तो बचेगा मित्र। तो एंगल यहां लिख लो पी बी क्यू, ये बराबर हो गया 52 डिग्री, है ना, क्लियर, 52 डिग्री, ये क्लियर है बिल्कुल एकदम। बढ़े आगे भाई, चलो नेक्स्ट सवाल अगला, नेक्स्ट कह रहा है कि A B C are the three point on a circle whose centre is O. तो अगर कह रहा है कि लो भैया मैंने बना दिया इसको सर्कल, ये पॉइंट ओ है, और आपसे कह रहा है कि ए बी सी एक पॉइंट, तो भैया ए को यहां मान लो, ए को यहां मान लो, बी को यहां मान लो, सी को यहां मान लो, कोनो प्रॉब्लम नहीं। आपसे कह रहा है कि B O C is equal to one twenty four, तो बी ये ओ और ये C, B O C is equal to क्या है 124। तो मेरे दोस्त एक बात मैं बताऊं, एक ऐसी भी आकृति बन सकती है और एक ऐसी भी आकृति बन सकती है इसके लिए। कौन सी, ध्यान से देखना, यहां था बी, यहां था सी, भाई ए यहां भी तो हो सकता है। तो एक आकृति ऐसे भी बन सकती है, आप इस चीज को ध्यान रखना, एक आकृति ऐसे भी बन सकती है, तो दो आकृतियां बन सकती हैं और एक आकृति ऐसे भी बन सकती है, ठीक है क्या, ये दोनों आकृतियां बन सकती हैं, ठीक है भाई। आपसे पूछ क्या रहा, कह रहा है बीएसी की वैल्यू, यानी कि बीएसी की वैल्यू, यानी ये वाला एंगल भी पूछ सकता है और ये वाला भी एंगल पूछ सकता है। तो ऑप्शन में जो दिया होगा आप वही मारोगे। अगर ये वाला सवाल होगा तो एक काम कर देना, इधर ऐसे मिला देना, समझ रहे हो मेरी बात। अब जरा ध्यान से सोचो, अगर ये 124 है तो ये कितना होगा सर जी, जस्ट हाफ, जस्ट हाफ, तो कितना होगा मेरे मित्र, ये होगा 62 डिग्री, है ना, ठीक है। अब सपोज करो अगर ये मेरे दोस्त 124 होगा तो ये कितना होगा, सेम वही चीज है, तो 62 डिग्री। अब ये एक बताओ, ये चक्रीय चतुर्भुज है। चक्रीय चतुर्भुज को हम कहते हैं साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का आमने सामने का जो एंगल होता है वो 180 के बराबर होता है। ये अगर 62 है मित्र, तो ये वाली वैल्यू होगी 118 के, ठीक है क्या, ये वाली वैल्यू 118 की होगी। हाँ या ना, क्लियर है भाई? बिल्कुल। तो जो ऑप्शन दिया वो मार दो, 62 दिया है तो उसको मारो क्योंकि वो भी सही है और ये भी सही है, तो जैसे ऑप्शन मिले वैसे मारो। 118 तो है ही नहीं, तो 62 मेरा आंसर हो जाएगा। तो दो कंडीशन इसमें बन सकते हैं, इसलिए मैंने दोनों ही आई मीन आपको मैंने बता दिया है, ठीक। सपोज करो अगर एक सवाल ऐसे पूछा, दूसरा सवाल किसी और तरीके से पूछ दिया जाता तो प्रॉब्लम हो जाती ना, और ऑप्शन कुछ और हो जाता, जाना तो दोनों है आपको, ठीक है। नेक्स्ट जरा देखिए, ये कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी के दो कोण बी और सी के अर्धक आंतरिक द्विभाजक के बीच का कोण 125 है। तो मैं ये कहता हूं एक आप ट्रायंगल बना लो, इसका भी और इसका भी, ये दोनों का जो बाइसेक्टर है वो कहीं भी मिलता है, सपोज करो ओ पे मिलता है, ये ए है, ये बी है और ये सी है। कह रहा है इसकी जो वैल्यू है ना वो 124 है। आपसे क्या कह रहा है, आपसे कह रहा है एंगल ए का मान। तो मेरे दोस्त ये तो बड़ा इजी सवाल पूछ दिया। देखो मैंने आपसे बताया है कि ये मैंने पढ़ाया भी है, B O C that is equal to 90 plus A by two plus A by two, ये मैंने पढ़ाया है। देखो बी ए सी की जो वैल्यू 124 है, तो यहां रख दो 124 और इस 90 को इधर उठा लो तो हो जाएगा ए बाई टू के। जब इसमें से 90 घटाओगे तो आएगा 34 के, ये दो का गुणा कर दो तो ए की जो वैल्यू हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, 8 6। तो एंगल ए की जो वैल्यू हुई वो कितनी हुई, 68 डिग्री दिया है भाई, 68 डिग्री होगी। तो 24 वहां हुआ, ये हो जाएगा 34 के, 34 दूना कितना होगा, दो चौके आठ हुआ तो दो तीन छह हुआ, 68 डिग्री होगा। अच्छा ये 25 है, ओ ओ ओ एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड बच्चा, मैं 124 फालतू लिख दिया हूँ, ये 125 है, 125 है ये, ठीक है क्या। तो यहाँ पे मिटाना पड़ेगा मुझे, ठीक है क्या। आओ देखो सर ध्यान से, 125 है ये, तो ये 125 होगा तो यहाँ 35 बनेगा, और 35 बनेगा तो मेरे दोस्त यहाँ 70 होगा, तो ए एंगल की वैल्यू 70 डिग्री होगी। कितनी होगी, 70 डिग्री, ठीक है, 70 डिग्री आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट इसमें भी चलते हैं। देखो ये कह रहा है कि इफ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस पे हैशटैग लगा लो, हैशटैग लगाओ फटाफट से, हैशटैग लगाओ फटाफट से, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
देखो अच्छा सवाल है, अच्छा पूछा भी है। कह रहा है कि if sec theta minus tan tan theta is equal to upon sec theta plus tan theta is equal to one by seven के, कह रहा है कि theta lies in first quadrant then the value of cosec theta plus cot theta upon cosec theta minus cot theta. मेरे दोस्त अगर उसकी वैल्यू पूछ रहा है तो बताओ, हम यहाँ पे कई सारी वैल्यूज हमारे पास हैं। देखो यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे बारह है, यहाँ पे उन्नीस है। देखो हम थीटा की कोई भी वैल्यू पुट करें, लेकिन हम ना ही पांच ला सकते हैं, बारह तो फिर भी मे भी हो सकता आ जाए, लेकिन ना ही उन्नीस ला सकते हैं हम। ये चीजें हम नहीं कर सकते हैं। तो दो चीजें तो थीटा की वैल्यू पे काम ही नहीं कर रही हैं, एक ही वैल्यू काम कर रही है। अब ये भी मेरा आंसर होगा कि नहीं होगा, ये तो बड़ी प्रॉब्लम वाली बात है, तो क्या करें। तो मेरे दोस्त आप एक काम करो, थीटा की यहाँ पे वैल्यू पुट मत करो, और जब ऐसे दे दिया जाए ना कि थीटा लाइज फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो सिंपल सी बात है भाई, थीटा की जो वैल्यू होगी वो 90 से कम ही होगी और जीरो से ज्यादा होगी। 90 से कम जीरो से ज्यादा, इसका मतलब मैं रख सकता हूँ थर्टी, सिक्सटी और फोर्टी फाइव, यही तीन वैल्यू रख सकता हूँ। ये तीनों वैल्यू रख के देखोगे, अगर आ गया तो आ गया, नहीं आ गया तो मेरा फॉर्मूला आजमाओ। देखो सेक थीटा को मैं लिख सकता हूँ वन बाई कॉस, क्या लिख सकता हूँ वन बाई कॉस, इसको मैं लिख सकता हूँ साइन अपॉन कॉस, है ना, अपॉन, यहां पे लिखो one upon cos theta plus sine theta upon cos theta, that is equal to one by seven के। मेरे बच्चे आप सभी लोग समझते हो, ये कॉस थीटा कॉस थीटा नीचे वाला चला जाएगा, ऊपर क्या बचेगा, ऊपर देखो मैं एक बार लिख देता हूँ, one minus sine theta upon one plus sine theta, cos हट जाएगा सीधे सीधे, यहाँ हो जाएगा वन बाई सेवन के। जब मैं यहाँ करूंगा तो क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो सेवन आएगा, minus seven sine theta is equal to one minus sine theta. देखो बच्चे आप वन नहीं वन प्लस होगा, सॉरी, इसको आप उधर करोगे तो आएगा six is equal to eight sine theta, ठीक है क्या, ओके। तो साइन थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी मित्र, साइन थीटा की वैल्यू हो जाएगी तीन बटा चार के, साइन थीटा की वैल्यू की तीन बटा चार के, ठीक है। बस पुट करना शुरू करो। तो पुट करना का शुरू करोगे मित्र तो आप ये बात जानते हो कि साइन is equal to होता है परपेंडिकुलर परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तो हाइपोटेनस अगर फोर हुआ, परपेंडिकुलर अगर थ्री हुआ, तो मेरे दोस्त ये कितना होगा सर जी, ये सेवन होगा। चार चौके सोलह, तीन तिहाई नौ, तो सेवन ही तो होगा। क्लियर है कि नहीं क्लियर? बिल्कुल क्लियर है। अब यहाँ पे फटाफट से वैल्यू उठा के पुट करो, फटाफट से वैल्यू। तो कॉस थीटा की वैल्यू साइन का जस्ट अपोजिट, साइन का जस्ट उल्टा, तो साइन का जस्ट उल्टा होगा चार बटा तीन माइनस कॉट का रखो, तो कॉट का क्या होता है भाई, टेन का होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ये बेस अपॉन परपेंडिकुलर हो जाएगा, तो रूट सेवन अपॉन थ्री, और स्क्वायर करोगे तो सेवन बटा नाइन होगा बटा, यहां भी सेम चीजें होंगी, यहां अच्छा ये प्लस है, और ऊपर भी सेम चीजें four upon three minus seven upon nine. तो बच्चे जब इसको सॉल्व करोगे तो आप जानते हो बारह और सात कितना हो जाएगा उन्नीस, नीचे तो नौ नौ कट जाएगा, और बारह में से पांच गया, बारह में से सात गया पांच, तो उन्नीस बटा पांच आपका रियल आंसर होता है, ठीक है, उन्नीस बटा पांच आपका रियल आंसर होता है। ये हाँ है ना, क्लियर? क्लियर है भाई। चलिए अगला सवाल, नेक्स्ट। नेक्स्ट ये सवाल है आपसे कह रहा है कि ए बी सी में बी पर समकोणित है। भाई बी पे समकोणित है, चलो भैया बी पे समकोणित है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, बी पे समकोणित है। आपसे कह रहा है cot C is equal to, भाई कॉट सी का मतलब क्या होता है? कॉट सी का मतलब यहां से ऑब्जर्वेशन यहां से शुरू किया जा रहा है, तो आप जानते हो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर हो जाएगा, आई मीन वो तो टेन होता है ना, तो कॉट उल्टा होगा, यानी कि बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो बेस होगा थ्री, परपेंडिकुलर होगा वन, तो बताओ हाइपोटेनस कितना होगा? सर जी हाइपोटेनस होगा तीन तीन नौ, यानी कि रूट का टेन, रूट का टेन। फटाफट वैल्यू रखना शुरू करो। <coughs> यहाँ कॉस सी है, कॉस सी इक्वल टू क्या होगा? कॉस सी इक्वल टू क्या होगा? तो मेरे दोस्त बेस अपॉन परपेंडिकुलर, यानी कि थ्री अपॉन रूट का टेन। यहां देखो <coughs> साइन सी होगा वन अपॉन रूट का टेन प्लस साइन ए होगा थ्री अपॉन रूट का टेन अपॉन साइन ए की वैल्यू आप जानते हो थ्री अपॉन रूट का टेन अभी मैंने रखा है। साइन सी की वैल्यू क्या है भाई? सी की वैल्यू यहां है, तो साइन सी की वैल्यू यही तो है, ऊपर लिखा हुआ रूट वन अपॉन रूट का टेन और माइनस थ्री अपॉन रूट का टेन, थ्री अपॉन रूट का टेन, ठीक है भाई, थ्री अपॉन रूट का टेन। क्लियर है? देखो ये इससे कट जाएगा, ठीक, रूट टेन कॉमन लेंगे तो हट जाएगा, दो और दो चार हो गया, यहाँ पे दो हो गया, यानी कि माइनस का दो आएगा आंसर, माइनस का दो, यहाँ पे माइनस कर लो, माइनस का दो आंसर है, ठीक है। कैलकुलेशन है, बाकी कुछ भी नहीं है भाई। सवाल को पढ़ो, कह रहा है कि if nine digit number six seven nine eight x one three eight x is divisible by seventy two, तो अगर ये सेवेंटी टू से डिविजिबल है तो ये बात हंड्रेड परसेंट ट्रू है कि ये नाइन और एट दोनों से डिविजिबल होगा। एट से अगर मैं डिविजिबिलिटी का रूल चेक करूंगा तो थ्री और एट वाई, यानी कि ये वाई है, तो लास्ट का तीन डिजिट एट से डिविजिबल होना चाहिए। आठ चौका बत्तीस हुआ, बत्तीस यानी कि छह हुआ। अब बताओ छह के साथ मैं कौन सी वैल्यू रखूं कि आठ से डिवाइड हो जाए? तो इजी चीज है, छह के साथ मैं चार रख दूं तो आठ अठाई चौसठ हो जाएगा, यानी कि y की वैल्यू हमें क्या मिल गई? तो जी y की वैल्यू हमें फोर मिल गई। ये बिल्कुल करेक्ट है, y की वैल्यू फोर मिल गई। अब अगर y की वैल्यू फोर है तो ये नौ से भी वैल्यू डिवाइड होगी, तो जहां जाना हो बने नौ से डिविजिबिलिटी का रूल यही कहता है कि जहां जाना हो बने वो चीजें काट दो। तो देखो आठ और एक नौ ये भी कट गया भाई, छह तीन नौ ये भी कट गया, आठ और सात पंद्रह, पंद्रह और चार होता है उन्नीस के उन्नीस, और मेरे दोस्त आठ और रख दो, यानी कि x की वैल्यू आठ और रख दो तो ये वैल्यू सत्ताईस बना जाएगी और सत्ताईस क्या कट जाएगा, नौ से कट जाएगा, ठीक है क्या। तो x की वैल्यू हो जाएगी मेरे दोस्त कितनी, आठ के। तो अब जो पूछ रहा है उसका आंसर दे दो। देखो यहां पूछ रहा है तो ये कह रहा है आठ एक्स, तो आठ चौका बत्तीस और प्लस वाई यानी कि चार, तो रूट का सिक्सटी थर्टी सिक्स, छह आपका आंसर हो जाएगा। ये तो इजी है बिल्कुल, है ना। चलो नेक्स्ट अगला सवाल करते हैं बच्चे। ये एलिगेशन का सवाल है, इस सवाल को जरा फटाफट से देखो। कह रहा है कि चीनी के 700 ग्राम विलयन में चीनी लिखा है, चीनी है, चीनी की कीमत, चीनी की मात्रा 60% है, यानी कि the solution has 60% of sugar. कह रहा है कि विलयन में अगर 75% करने के लिए चीनी, तो कितनी चीनी और मिलानी पड़ेगी? भाई चीनी हम मिलाएंगे 100% शुद्ध, 60% अभी चीनी था और 75% हमें करना है, तो फटाफट एलिगेशन ले लो। ये होगा मेरे दोस्त 25 के, ये होगा 15 के, पांच पच्चीस पच्चीस, पांच पंद्रह। ये पूरा विलयन है, यानी कि 5 यूनिट रिप्रेजेंट कर रहा है 750 ग्राम को पूरे, आई मीन 700 ग्राम को पूरे विलयन को, ये पूरे विलयन को रिप्रेजेंट करता है। और ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, जितनी मात्रा ऐड की गई है। तो एक यूनिट की वैल्यू यहां हो जाएगी, आई मीन कितना, तो चौदह पच्चीस सत्तर के, एक सौ चालीस के, एक यूनिट की वैल्यू 140 के, तो 3 यूनिट की वैल्यू तो चौदह तिया बयालीस के, यानी कि 420 ग्राम के, 420 ग्राम के, 420 ग्राम, ये आपका सही है, 420 ग्राम। हाँ या ना, वो क्लियर है। चलो बच्चे ये वाला तो सवाल मैंने ऐसे ही ले लिया था, बस ऐसे ही हो गया था। ये सारे सवाल ये सीएचएसएल में आया हुआ सवाल है, सीएचएसएल शायद 2021 का सवाल है। कह रहा है एक स्थिर जल में 19 किलोमीटर पर घंटे की चाल से यदि धारा की चाल 3 किलोमीटर पर घंटा हो, भाई देखो ये है नाव की चाल स्थिर जल में, ये है धारा की चाल। तो अगर मैं रिलेटिव स्पीड निकालूंगा धारा की विपरीत दिशा में तो आप बताओ कितना होगा। तो धारा के विपरीत दिशा में धारा नाव का विरोध करेगी, यानी कि हो जाएगा 16 किलोमीटर पर घंटा, यानी ये होगा x माइनस वाई, और x प्लस वाई कितना होगा सर जी, x प्लस वाई होगा कितना, 22 किलोमीटर पर आवर। तो इतने किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से मेरे दोस्तों तय कर रहा है कौन सी दूरी, धारा की विपरीत दिशा में 24 किलोमीटर तय कर रहा है। तो 24 किलोमीटर तय किया 16 किलोमीटर पर घंटे की चाल से, 88 किलोमीटर तय किया 22 किलोमीटर पर घंटे की चाल से, तो 22 चौका 88 यानी कि 4 हो गया, प्लस यहां जरा फटाफट देखो तो 4 छक्का 24 या 8 तिया 24, 8 दूना 16, इसको हम लिख सकते हैं एक सही एक बटा दो, तो डेढ़ घंटा यहां एक घंटा यहां, तो इसका मतलब साढ़े पांच घंटा होगा, तो साढ़े पांच घंटा, साढ़े पांच घंटा।